Hello my dear students, एक बार फिर से आपका स्वागत है और क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के लिए मैं एक बार फिर फिर से लेकर आया। इनफैक्ट ये कहूँगा कि इससे पहले मैं ये वीडियो दे चुका हूँ, लेकिन कुछ और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस ऐड करने के बाद इस वीडियो को और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और साथ में इम्पोर्टेंट बना दिया है मैंने। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ, ये क्वेश्चंस हैं VIVA BASED QUESTIONS और टॉपिक है हमारा BASKETBALL। अगर आपने BASKETBALL टॉपिक को रेडी किया है क्लास ट्वेल्थ के फिजिकल एजुकेशन का एक, जैसे आपको एक गेम चूज़ करना होता है, तो यहाँ पर एक क्वेश्चन आपके लिए हेल्पफुल हो सकते हैं। और दूसरी बात ये भी कहूँगा आपको कि English, history, political science, geography और बिजनेस स्टडीज़, इवन अकाउंट्स के कुछ VIVA BASED QUESTIONS की वीडियो भी दे चुका हूँ, वो भी जरूर देखिएगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who invented this fast paced offensive game and when. अब आपको पता होगा कि BASKETBALL जो है बहुत फास्ट पेस्ड गेम कही गई है, क्योंकि वहाँ पर आपके पास रुकने का एक पल भी रुकने का टाइम नहीं होता। इसको इन्वेंट करने वाले कौन थे और कब उन्होंने इन्वेंट किया था? तो यहाँ जो राइट आंसर है वो है डॉक्टर जेम्स नाइस्मिथ, जो कि एक फिजिकल एजुकेशन ट्रेनर है Y M C A training school में, और कहाँ पर है? स्प्रिंगफील्ड यूएसए में। और उन्होंने इस गेम को कब इन्वेंट किया था? ईयर है 1891। क्वेश्चन टू है यहाँ पर, when was BASKETBALL officially introduced in Olympics? Olympics में इस गेम को कब इंट्रोड्यूस किया गया था ऑफिशियल वे से हम कहेंगे तो हम बात कर रहे हैं बर्लिन ओलंपिक गेम्स में। ओलंपिक के जो गेम्स हुए थे बर्लिन में 1936 में। क्वेश्चन थ्री है, when was International BASKETBALL Association formed? अब आपको क्लियर कट आंसर देना है, ईयर आपको बताना है कि जो इंटरनेशनल BASKETBALL एसोसिएशन है वो कब फॉर्म की गई थी। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है ईयर 1932। क्वेश्चन फोर है, who introduced BASKETBALL in India? India में BASKETBALL को इंट्रोड्यूस करने का जो क्रेडिट है वो किसे दिया जाएगा या किसने ऐसा इनिशिएटिव लिया था? तो ये इंट्रोड्यूस की गई थी या ये BASKETBALL को इंट्रोड्यूस किया गया था by Y M C A college Madras के द्वारा। क्वेश्चन फाइव है, when was B F I, means जिसे हम फुल फॉर्म भी पूछ सकते हैं आपसे, बी एफ आई क्या होती है? तो BASKETBALL Federation of India constitute कब हुई थी? तो ईयर यहाँ पर जो है वो है 1950 में। नंबर ऑफ पोल्स कितने होते हैं यहाँ पर इस गेम के अंदर अगर देखें, पोल्स होते हैं टू, और जो मटेरियल होता है ये थोड़ा सा डिफरेंट क्वेश्चन है, यानी जो पोल को तैयार करने के लिए जो मटेरियल यूज किया गया वो किस मटेरियल के बने होते हैं? तो ऑफ कोर्स हम कहेंगे आयरन के, लोहे के बने होते हैं।
What is the duration of the game, इस गेम की आपको ड्यूरेशन बतानी है। ड्यूरेशन का मतलब है कि जो मैच है कितनी देर तक चलता है, तो 40 मिनट तक चलेगा ये मैच, और वो भी 4 क्वार्टर्स में। 10-10 मिनट का एक पार्ट होगा, 10 मिनट का जैसे एक पार्ट ओवर होगा नेक्स्ट पार्ट फिर उसके बाद स्टार्ट होगा, वो भी ब्रेक लगने के बाद। अब यहाँ पर जो है क्वेश्चन 8 है वो बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए बिकॉज यहाँ पर आपको इस पूरे गेम में जितने भी जो ऑफिशियल्स हैं उनका नंबर बताना है। तो ऑफिशियल्स यहाँ काउंट करते रहिए आप कितने हो गए। 1 रेफरी है, 1 अंपायर है, 1 स्कोरर है। 1 referee, 1 umpire, 1 scorer, 1 assistant scorer, 1 time keeper, तो 5 तो मेरे यही हो जाते हैं। एक जो है 24 सेकेंड स्कोरर होता है और एक टेबल कमिश्नर होता है। सो दिस इज हाउ ये आपकी जो नंबर ऑफ ऑफिशियल्स हैं जो इस गेम में यूज़ किए जाते हैं उनकी डिटेल गिवन है। अब आपसे आपका जो फिजिकल ट्रेनर यानी जो आपका एक्सटर्नल एग्जामिनर है वो आपसे ये भी पूछ सकते हैं, अच्छा बताइए what is 5 seconds and 3 seconds rule of the game. 5 seconds और 3 सेकेंड्स रूल क्या होते हैं गेम के, क्योंकि ये बेसिक क्वेश्चन है, अगर आपने गेम चूज किया है तो ऑफकोर्स आपको पता ही होना चाहिए। तो 5 सेकेंड्स रूल क्या कहता है, a player can not hold the ball without bounce. Suppose आपने उस बॉल को बिना बाउंस किए, जैसे उसको लगातार आपको बाउंस करना होता है, आप उसको बाउंस नहीं दे रहे हैं, अपने हाथ में जो है 5 सेकंड से ज़्यादा इसे होल्ड नहीं कर सकते। और 3 सेकंड्स रूल क्या कहता है, कोई भी offensive player he can not stay inside the opponent restricted area consecutively for more than 3 second. Suppose जैसे बाहर उसको कर दिया गया, वो आके वहाँ नहीं नहीं खड़ा ही नहीं हो सकता, उसको नहीं अलाउड है 3 सेकंड से ज़्यादा भी। तो ये जो है इसके 5 सेकंड्स एंड 3 सेकंड्स रूल हैं BASKETBALL के। अब यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन है, what do you mean by personal foul. Personal foul क्या होता है? A foul committed by players with illegal body contact to opponent, यानी आप गेम के दौरान जब अपने ओपोनेंट को टच करते हो बॉडी से, अपनी भागते भागते आपने अपनी बॉडी उसको मार दी, जोर से उसको टकरा दिया या कुछ भी ऐसा कर दिया, so this is called as personal foul. Question 11 है, what is the size of BASKETBALL court. अब देखो अगर आपको गेम की नॉलेज नहीं है तो समझिए आपके मार्क्स गए। यहाँ जो है बेसिक क्वेश्चन ही बनता है कि बताइए BASKETBALL कोर्ट की जो साइज है वो क्या है, तो 28 मीटर वैसे लेंथ बोली गई है और 15 जो है मीटर वो हो जाएगी इसकी ब्रेड्थ हो जाएगी, लंबाई और चौड़ाई दोनों की 28 मीटर की लंबाई हो जाती है और 15 यानी 15 मीटर की इसकी चौड़ाई हो जाती है। What is the circumference of the ball. अब बॉल जो यूज़ की जाती है खेलने के लिए उसका ओवरऑल एरिया कि यहाँ पर बताइए कितना होगा, twenty, uh, sorry, 75 to 78 centimetre जो है ये इसका सरकमफ्रेंस रहता है। ये आपको वैसे सीधा ही क्वेश्चन आपको देना होगा, अ, इसका रिप्लाई भी सीधा ही आपको देना होगा।
क्वेश्चन, uh, 13 है, what is the weight of the ball. जो बॉल यहाँ यूज की जाती है उसका वेट क्या हो सकता है? तो यहाँ पर वैसे मैन वीमेन का माइनर सा डिफरेंस है, कुछ ही ग्राम का फर्क होता है, लेकिन बेसिकली इसको बोला गया 600 टू 560 ग्राम, यानी 560 टू 600 ग्राम के बीच में इसका वेट रहेगा। हाउ मेनी प्लेयर्स, कितने ओवरऑल प्लेयर्स होते हैं एक टीम के अंदर जो खेल रहे होते हैं उनका नाम बता, नंबर बताइए। तो टोटल वैसे 12 बोले हैं, लेकिन जो प्लेइंग 11 में होते हैं वो या प्लेइंग टीम के अंदर होते हैं जो उस, उस टाइम जो है ग्राउंड के अंदर होंगे वो 5 प्लेयर्स होंगे और 7 साथ में होते हैं सब्सटीट्यूट्स, एक्स्ट्रा प्लेयर होते हैं 7 प्लेयर्स उसमें। मैंने आपको इसमें एक क्वेश्चन दिया है कि what is the 8 second rule, यानी 3 सेकंड 5 सेकंड तो दे दिए, अब, अब यहाँ पर आपको बताना है कि 8 सेकंड रूल क्या होता है। ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 15। तो ये क्वेश्चन ऑलमोस्ट ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपको कंफ्यूज कर सकते हैं। अब 8 सेकंड रूल है, a team must send the ball into its front court within 8 seconds. Suppose आपके पास बॉल है, आपको 8 सेकंड्स के अंदर अंदर उसको आपके सामने वाले उस पर भेजनी पड़ेगी, जो दूसरी टीम के लोग हैं उनके सामने आपको उसको भेजना ही पड़ेगा। सो ये 8 सेकंड्स का रूल है यहाँ पर। नेक्स्ट है यहाँ पर what is man to man defence. Man to man defence क्या होता है? तो in this system of defence, यानी जो ये डिफेंस का सिस्टम होता है, every player of a team is responsible for defence against any specific player of opposite team. इस सिस्टम के अंदर डिफेंस की जो सिस्टम है, हर प्लेयर जो है टीम का वो रिस्पॉन्सिबल है for defence against any specific player of opposite team. तो ये हमारा क्या हो गया, मैन टू मैन डिफेंस होता है। जो ऑपोजिट टीम के प्लेयर के साथ आप किसी भी तरह की जो है अपनी डिफेंसिव टेक्निक यूज कर रहे हो, इनफैक्ट ये man to man defence count होगा कि एक, एक के साथ एक प्लेयर भी कई बार रुक जाते हैं कि चलो ठीक है मैं अपना डिफेंड करूँगा ये अपनी साइड को। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन 17, where are the free throws taken from. Free throws कहाँ से लिए जाते हैं? तो फ्री जो थ्रोज होते हैं they are taken from the end line. End line से आपको वो मिलते हैं, एंड लाइन से वो लिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा यहाँ पर है व्हाट इज पिवोटिंग। अब देखिए जो BASKETBALL के प्लेयर होते हैं ना, उनको इस चीज़ की एब्सोल्यूट नॉलेज होती है। तो पिवोटिंग का मतलब आपको बताना है, पिवोटिंग क्या होती है। It means taking a step once और more than once in any direction. आपने एक स्टेप आगे लिया किसी भी डायरेक्शन में with the same foot but other foot which is called pivot foot. जो आपका पिवोट फुट है, दूसरा जो फुट है, should remain in touch with the floor. आप देखिए जंप कर सकते हैं बट एक पल के लिए जो ये पिवोटिंग होती है इसमें आपका दूसरा फुट जो है वो टच किए रहना चाहिए फ्लोर को। So this is called as pivoting. So I hope so, uh, ये क्वेश्चंस आपके लिए हेल्पफुल होंगे, but this is not the end because the continuation अब हो चुकी है VIVA BASED QUESTIONS की।
तो ये क्वेश्चन आपके लिए हंड्रेड परसेंट ही हेल्पफुल होंगे। फिर भी आपको किसी भी तरह का कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप किसी और वीडियो की रिक्वायरमेंट रखते हैं regarding your physical education topic तो आप मुझे मैसेज ज़रूर कीजिएगा। So thank you very much and have very nice day.